आज के लेक्ट्चर में हम पढ़ेंगे यह हमारा लेक्ट्चर का सिरी का सेगेंड पार्ट है पेले हमने सीरीज पेले हमने पार्ट में हमने Elastic Compute Cloud को practical way में आपको बताया था कि कैसे इसको लांच करते हैं computer में इस पार्ट में हम लोग यह theory lecture cover करेंगे कि Elastic Compute Cloud क्या होता है चलिए स्टार्ट करते हैं इसी टू की full form होती है Elastic Compute Cloud E for Elastic, C for Compute and another C is Cloud So Elastic Compute Cloud को हम अगस्ट 2006 में इसको लांच किया गया था और यह Lease जो था वो फर्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम था जिसमें EC2 को लांच किया गया था फिर 2008 में EC2 को Window Operating System में एड़ किया गया और यह देखा गया कि EC2 काफी Amazon की one of the best and popular service मानी जाने लगी उस समय पर और वो अभी भी है and EC2 में EC2 यूजर को यह facility प्रोवाइड करती है कि वह virtual computer वो है rent पे ले सकता है और उस पे अपने computer application को deploy कर सकता है guys इस पे हम ना कि computer application काफी चीज हम deploy कर सकते हैं like आप blog का data बेर सकते हो जैसा आप physical computer का use कर सकते हो उसी तरीके साब virtual computer का भी use कर सकते हो virtual computer is just like a server जिसका आप कुछ भी data को store कर सकते हो website का background database store कर वा सकते हो anything that you want okay और जो गई यह virtual computer होता है उसको हम create launch और कभी भी हम इस server को terminate कर सकते हैं जब हम चाहें कि यह देखा गया कि जो EC2 है काफी reliable or secure और इसमें सबसे important वाइस यह है कि इसका जो infrastructure वो on demand है जिस तरीके से अगर हम को अगर increase करना है और यह decrease करना है capacity को तो हम इसको काफी कम minutes में कर सकते हैं यह नहीं कि हमको काफी सारा गंटे देने पढ़ेंगे और पढ़ेंगे फ्यू minutes में इसकी capacity को increase और decrease कर सकते हैं और 99 परसेंट यह Amazon ने पूरा area cover कर लिया है reason इसमें हमने देखा गया कि at least 3 availability zone हर region में है Amazon का अभी काफी ज्यादा network हो गया है तो यह देखा है कि हर zone में इनका 3 at least है ही है और सबसे important है सबसे अच्छी बात यह है कि जो AWS वो support करता 89 security standard यह काफी अच्छी बात है इससे AWS security काफी enhance हो जाती है हो guys मैंने अपनी slide में एक चीज और डाला हुआ है जो कि Netflix Netflix हम जानते काफी popular चीज है एंड काफी trending चीज है इस पर लोग online streaming से videos and series वगरा देखते हैं तो guys इसमें AWS काफी use amount of role play करता है जो Netflix का data होता है जो भी हम online streaming करते हैं like उनका कोई भी data है वो AWS handle करता है जैसे इसमें लिखा गया है कि आप देख रहोंगे कि यह इस पर 100 million member है Netflix पर यह 190 countries में available है और guys यह देखा जा रहा है कि इसमें काफी big data है जो कि AWS handle कर रहा है कि काफी सारी services provide करता है Netflix को like computing storage and database analytics recommendations engine video transcoding और काफी सारी चीज़ provide करता है और इस चीज़ को पूरा करने के लिए AWS जो है one lakh service जो है AWS provide करता है Netflix तो आज का lecture हमारे इतना ही था अगर आपको यह आपको यह वीडियो अच्छी लगी और आपको यह वीडियो लगा आपको knowledgeable लगी हो तो आप इस मेरी वीडियो को like कर सकते हैं comment कर सकते हैं and please subscribe for this year so thank you for giving your business